सो फैमली आई अब अपनी पटार्टिव टॉफी बनाना स्टार्ट करते हैं यहां मैंने लिया है वन एन हाफ कप और वन एन हाफ का टोरी मैदा यानि की ऑल परपस फ्लार अब इसमें डालेंगे एक छोटा चमच यानि की वन टी स्पून चिली फ्लेक्स चिली फ्लेक्स इस अब आपके अपनी मर्जी है अब इसमें डालेंगे एक छोटा चमच यानि की बंड टी स्पून अजवायन जो है इसको तोड़ा क्रिस्पी बना देती है सो किस्पी बन देते हैं सो अब जालेंगे इसमें थोड़ा सा नमक नमक पिलकुल तो डालेगा अगर आपने कमेंट करके बताओ कि इसको अरिगयनु पसंद है चली मेर को तो और यह बढ़ी पसंद है सो यहां पर मैंने डाल दी है और गयनो इसमें डालने लगे है हमारा दो बड़े चमच यानिकी टू टेबल स्पून ओल अब को इसा भी रिफाइंड ओल डाल सकते हैं वादर घी य इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे हां उसको मिक्स कर लिया अब हम थोड़ा दी जिर पानी डाल के इसका आटा बिल्कुल वैसे गुन लेंगे जैसे हमारा समोसे का होता है या फिर पूरी से थोड़ा कड़क हम मैं क्या करना है आटे को 10-20 मिनिट के लिए रेस्ट पर रख अब मैं इसको साइड रख रही हूं तिल नन अब क्या करते हैं इसकी वह ताटो टॉफी की फिलिंग मनाना स्टार्ट करेते हैं यहां मैंने एक अपना नॉन स्टिक पान जो है वह गास वे रख दिया है जिसमें मैंने टू टेबल स्पून ऑइल डाला है आप गी भी डाल स utis है ने यहां आखता है सो मैंने इन ब्रारफवेय는 अब मैं इसमें डालने लगी हूँ म्ताइब डालनी लगी हूँ मेरेन कलस से तीन वंसमें हरी मिर्च हर इमिर्च के लिए मैं तो है मैं नहीं में 2-3 मिर्च आपनी अब बड़ा चममच यानी की 1 टेबल स्पून धनिया पत्ती सो अब हम इन दोनों को अच्छा से चला लेंगे सो अब यह डालने लगे हैं एक चोटा चममच यानी की 1 टी स्पून गार्लिक पीस आइए जो गार्लिक का फ्लीवर है वो इस इतना उभर आता है तो बहुत जाद अगर जो लोग यहां लिट यहां वहा है देखे बिना गार्ली का भी घुणार करना मैं आप दोल शीट मेत्य है तो यह इस में अनुट फोलग आधा तो आप कसूर gefähr जाता है जब तक हाई जाए आध मेना वह प्रॉदब यहरा काईrok तो अब इसमें अपनी फॉर्दर इंगेटियन्स आड़ करेंगे सो देखिए भी इसको भूनने रीजी हम अच्छा से भूल लेते हैं अब हमारा गार्लिक भूनके राइटी है समाने आप लिया है चाट मसाला यहां पर हम वन टीस्पून चाट मसाला डालेंगे अगर आपकी चाट मसाले में चाट मसाले में लाकि काला नमक कहते में कम करेंने में लadd One teaspoon лиш스ोड काश्मीरी मिर्च काश्मीरी मिर्च टीक्व कम होती है इसलिए के रेसिपीरilla मूब काश्मीरी मिर्च चार्णट काशमीरी मीर्च चेखा में इसलिए हम इसा में मुस्त लेइं में काशमीरी मीरच आझा है अब ढालें दालीं हमारा और रहां पैबल्सपून यानि की अधा छोटा चमच गरम मसाला कर्व मसाला जिसको नहीं पसंद ना डाले कोई मैंडेटरी नहीं है यहां मैंने डाला है आधा चोटा चमच काला नमक अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे नहीं तब तक हम इसको ऐसे चलाते रहेंगे देखें चार बड़े चमच यानिकी 4 टेबल स्पून डालेंगे ग्राउंफ्ला बेसन डालना इसलिए जरूरी है क्योंकि जो अमारी बाइनिंग है वह फिलिंग भार ना निकले बेसन जो है वह मारा बाइनिंग का काम करता है अगर कोई बेसन पहले डालना भूल गया है तो वह बाहने भी डाल सकता है वह हरका सबीसे को घी में बुनके समारा बेसन आमने इंगरेंट बुनके रेडी है इसकी स्मेल पढ़ी क्यारी आ रही है खुश बहुत अच्छी है यहां मैंने लिए है छोटे साइस के आलू थे बुन सकते कोई दिखकर नहीं है तो मैंने चार चोटे साइस के आलू लिये है और मैंने इसको अलू देखे हम डाल दिया है इसको अच्छा से मिक्स कर लेंगे अब इसमें आड़ करेंगे हमारा हाफ टीस्पून यानी की आदा चोटा जमच किचिन किंग कर करके बताओ किस पसंदर कम डालेगे आपके पनी मर्जी है तो इसको अच्छे से चला लेंगे तब तक पूरा मतलब मसाले के साथ आलू मिक्स नहीं हो जाता है तो देखिए यह हमारा आलू मिक्स हो के रेडी है हम इसमें तो चार बून नीबू की डालनेंगे नीबू हमारा और चट पिट नहीं है यहारा 1 tablespoon अपनी की ताहिए ने जातने के बड़ा स्थीव कुश्पून के बराबर का होताई वर और पर यहार निकाल लिया में तो हमें क्या करने है हाथ पी थोड़े से आलू लेने है उसको रोल करना अच्छेस को जितने साइज कर लिखने साइज कर रोल करना है इसको साइड में रग देना है मतलब हो थोड़ा एक जिसको टॉपी में पर्फिक्ट आ जाए तो इसको थोड़ा सा रोल करके इसके एजिस हलके से प्रेस करके ताकि यह थोड़ा दिखने में सेट हो जाए आलू इसमें थोड़ा निकले ना तो हमारे यह इसकी टॉपी की तिलिंग बनके रेडी हो गए है देखें आ मैंने एडिटिंगे हमाल से और जट से मेरे सारे बनके रेडी हो गए है तो अब हमारा आटा बे बिल्कुल पॉफेक्टली सेट हो गया है अब क्या करेंगे आटे की छोटी छोटी शी तुकरों में तोड़के उसकी चोटी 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 तुकरों में तोड़के उसकी बार में हम पेडिया बना लेंगे उसका थोड़ा अपने हच्छी गोल करके उसको थोड़ा स्मूथ कर लेंगे मेरे पेडिया बनके रएडी है अब हमें इसको बेलना है बीसिकली इसको में ओल शेप मे बेलना है हाँ क्योंकि हमें थोड़ा लंबा चाहिए ध्यान बखें कि तुमारा पेड़ा बिला बेलना है उसको छोटा ना हूँ थोड़ा बड़ा हूँ ताकि हमारी जो टॉपी की बिल्कुल परफेक्ट शेप आए तो यहां मेरा पता है क्यों चिप पकरा था आज नकरे कर रहा है तो मेरा यह चोटी पूरी बनके रेडी है तो देखें मैंने यहां पे अपनी सारी पूरियां बना ली है सो देखो आप बहुत नकरे कर रहे हैं सो ऐसी मैं अपनी सारी पूरियां बना लूँगी तो देखें गाइस बनके रेडी है अब हमने क्या करना है एक नाइफ लेना है नाइफ से हमें इसमें थ्री कट्स मारने हैं लंबे कट्स टूइटा सेकेंड आइविल शोग अब कैम लका रलोल हो आप इसके अंहें रह दग दीजिये और इसके कोर्फ नर अच्छे से बादेग Grade कर दीतिए एक नकरन प्रियां अपैस में DES Mi कर दीजिये आ구RO इसको आच्छे से प्रेस करके ठोड़ा इसको आइसएल नहीं एक्या परफी के तर सट करके थोड़ा प्रें यह से उबलते तेल सो हम पहले इसमें दो राइन का दिल डालके देखें और आपके टॉफिक्ट ली निकल रही है तो आप इसे सारी बना ले जए तो आप क्या कीजिए इसमें थोड़ा सा बेशन और एड़ कर दीजिए ताकि वह और जदा अच्छा से सैट हो जाए आपके जो फिलिंग है नीडि तो तो सीमें प्धूल से सब्क्राव आपके तब यह पर मेडियं फ्लीम पर अकड़न से सिर्कियां-ब्राउन थे करें तब तक फ्राइ करेंगे तब तक ब्राउन ने हो जाती दिखेंगे इसको अपने गड़ाई से भार निकाल लेंगे तो यह हमारी अब बन के त्यार है अब इस गन्य देखिए किती ब्यूटिफुल लग रही है यह दिखने में हुआ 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 है